वैसे guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Stellar family. तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। देखिए, सैटरडे में जो मैं आप लोगों को निबंध देता हूँ उसका बेसिक पर्पज ये रहता है कि आप लोग उसको संडे और सैटरडे में बैठकर तसल्ली से लिख सकें। और आप लोग किसी भी एग्जाम की अगर आप लोग तैयारी करें तो अपने हिसाब से आप लोग उसको ढाल लिया कीजिए। एक बच्चे ने बोला सर ये तो upsc के लिए लिख दिया आप लोगों ने। जब भी मैं आप लोगों को निबंध देता हूं तो मैं ऊपर उसके लिख देता हूं कि आप लोग अगर एसएससी की तैयारी कर रहे हैं तो अपने हिसाब से जो भी एग्जाम में कितने वर्ड आप लोगों को लिखने हैं उसके हिसाब से कीजिए। अगर स्टेट पीसीएस की तैयारी करें तो उसके हिसाब से चेंज कर लीजिए। अगर upsc की तैयारी कर रहे हैं तो एक हज़ार से लेकर बारह सौ शब्दों में आप लोगों को ये ऐसे लिखना है। तो ये ऑलरेडी मैं आप लोगों को बोल देता हूं। जो नए बच्चे हैं जिन्होंने अभी अपनी पढ़ाई स्टार्ट की है, जिन्होंने अब तक एनसीईआरटी भी नहीं पढ़ी है, कोई ढंग से एक प्रिपरेशन लेवल अपना नहीं पहुंचा है, उनको ऐसे लिखने की कोई जरूरत नहीं है। उनको बस इतना करना है कि जो ऐसे लिख रहे हैं उनका ऐसे पढ़ो, कम से कम कुछ पॉइंट्स आप लोगों को पता चलेंगे, कोई चीज आप लोग जानेंगे। ये एक पूरा समुद्र है, जैसे आप लोग इसमें गोता लगाना स्टार्ट करोगे तो चीजें आप लोगों को पता चलना स्टार्ट होगी। ऐसा होगा अगर आप लोग इस तरीके से एक नहीं होने कहते कि टेंशन में आकर इरिटेट इरिटेट होकर चीजों करना स्टार्ट करोगे तो इसमें डूब जाओगे। तो अपने आप को एक सही डायरेक्शन में लेकर चलो, पीसेस में काम करना है। जैसे मांझी ने क्या किया था, पहाड़ तोड़कर उससे रास्ता बना दिया। ऐसा थोड़ी ना हुआ कि एकदम टूट गया वो, कई कई महीनों लग गए उसको, आराम से लगा रहा बंदा, सालों लग गए, पर उसने पहाड़ बना तोड़कर एक रास्ता बनाया। तो एक तरीके से पीसेस उठाने स्टार्ट किए, टुकड़े तोड़ने स्टार्ट किए, जब जाकर सिचुएशन ऐसी हुई। तो ये चीजें आप लोगों को अंडरस्टैंड करनी पड़ेगी। हर एक दिन आप लोगों को क्या करना है ये बातें आप लोगों के माइंड में क्लियर होनी चाहिए, तभी आप लोग एक पर्टिकुलर गोल को अचीव कर पाएंगे। ठीक है, संडे का जो लेक्चर रहता है हमारा थोड़ा डिफरेंट रहता है। संडे में आप लोगों को पता है कि क्विज नहीं होता है, रीजन यही रहता है क्योंकि सैटरडे और जो संडे होता है, जब सैटरडे का जो लेक्चर रहता है उसका मंडे में आप लोगों को मिलता है क्विज। रीजन इसका यह है कि संडे में कई सारे काम आप लोगों को होते हैं, इधर उधर जाना पड़ जाता है या कोई अर्जेंट काम पड़ गया, पूरे वीक का काम रुका हुआ है, ताकि आप लोगों को ये लेक्चर इंडिपेंडेंट देखने में कोई प्रॉब्लम ना हो। जब भी मन करे वीक में, वीकेंड में जब भी देख सकें आप लोग इसको जरूर देखिए, पर देखिए जरूर ताकि कंटिन्यूटी आप लोगों की बनी रहे। ठीक है, सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट News के बारे में बात करूंगा यहां पर मैं आप लोगों के सामने। ये बात की जा रही है कछुओं के बारे में। कछुआ आप लोगों ने देखा होगा लाइफ में किसी ने किसी ने जरूर, तो इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट News जो कि आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और ऐसे जो टॉपिक होते हैं वो upsc के तो बड़े फेवरेट होते हैं और दूसरे एग्जाम में भी बड़ी जल्दी ऐसे क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं। बात की जा रही है यहां पर यह कुर्मा ऐप के बारे में, के यू आर एम ए. ये कुर्मा ऐप यहां पर अभी देखने को मिल रहा है जो कि हमारी कंट्री में टर्टल है, उसके बारे में बात करेगा कि टर्टल को कैसे सेव करना है, कैसे कंजर्व करना है, क्योंकि कई बार कई सारे इलीगल एक्टिविटीज की जाती है कछुओं को लेकर और और भी कई सारी ऐसे जीव जंतुओं को लेकर। तो यहां पर जो हमारा पूरा फोकस रहने वाला है ये रहने वाला है कछुओं के ऊपर। सबसे पहले बात करते हैं वर्ल्ड टर्टल डे के बारे में। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वर्ल्ड टर्टल डे जो है वो किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है, किस तारीख में, तो ये याद रखिएगा यह है ट्वेंटी थर्ड मई को वर्ल्ड टर्टल डे जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए हमारी कंट्री में एक ऐप बनाया गया जिस ऐप का नाम रखा गया यहां पर यह है कुर्मा ऐप। तो कुर्मा ऐप यहां पर इसी से रिलेटेड है ताकि हम लोग जो टर्टल है उनको कंजर्व कर सकें बेसिकली।
तो जो ऐप है इसका बेसिक एम है कि किस तरीके से आप लोग यहाँ पर टर्टल को कंजर्व करना है। तो इसी के चलते कुछ और इंपॉर्टेंट बातें हम लोग यहाँ पर इसके बारे में जान लेते हैं कि ऐप किसके द्वारा डेवलप किया गया है, क्या क्या चीजें हैं, आखिर ऐप डेवलप करने की जरूरत क्यों पड़ गई। तो ये भी कुछ ऐसे एरिया हैं जिनके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर इंडियन टर्टल कंजर्वेशन नेटवर्क के बारे में। ये यहाँ पर एक नेटवर्क है, इसके साथ में कोलेबरेट कर कर turtle surveillance alliance in India, इसी के साथ में यहाँ पर wild life conservation society in India, ये सारे जो है यहाँ पर बेसिकली काम करने वाले हैं। ठीक है, not only provide user data, जो भी यहाँ पर एक तरीके से यूजर का डेटाबेस है वो भी आप लोग भी अपना डेटा यहाँ पर डाल सकते हैं। आइडेंटिफाई करेंगे यहाँ पर ऑल्सो, देखिए जो यहाँ पर एक तरीके से यूजर डेटा तो यहाँ पर प्रोवाइड कराए जाएंगे, इसी के साथ में जो स्पेसीज है उनको भी आप लोग आइडेंटिफाई कर पाएंगे कौन कौन सी स्पेसीज है यहाँ पर टर्टल की। इसी के साथ में अगर आप लोग कोई टर्टल कहीं पर कोई कछुआ मिलता है तो आप लोग के आसपास में जो भी इसका रेस्क्यू सेंटर होगा जहां पर आप लोग इसको ले जा सकते हैं, बचा सकते हैं, तो टर्टल को अक्रॉस द कंट्री आप लोगों के पास में वो रेस्क्यू सेंटर मिल जाएगा। यानी कि जैसे आप लोग कोई प्रोडक्ट खरीद कर लेकर आते हैं और मान लीजिए वो प्रोडक्ट में कोई कमी आ गई, तो आप लोग देखते हैं ना कि इसका कस्टमर केयर कहां पे है, कहां पे इसका हेल्प सेंटर है, तो उसके तरीके से यहां पर इसका हेल्प सेंटर भी आप लोगों को देखने को मिलेगा जहां पर टर्टल को ले जाकर आप लोग छोड़ सकते हैं। आखिर इतनी जद्दोजहद क्यों की जा रही है, तो आप लोगों के माइंड में क्वेश्चन होगा। तो उसका उसका जो उदाहरण है यहां पर आप लोगों के सामने दे रखा है, उसका जो रीजन है बेसिकली वाइल्ड लाइफ ट्रेड जो है ऑल ओवर वर्ल्ड में यहां पर ये मॉनिटर कर रहा है कि किस तरीके से जो टर्टल है उनकी कंडीशन देखने को मिलती है। ये माना जाता है इस बेसिकली जो रिपोर्ट मॉनिटरिंग के हिसाब से, अगर रिपोर्ट के बात बारे में बात करें 2019 की, जिसको बोलते हैं यहां पर traffic, T R A double F I C, तो इसको बोलते हैं एक तरीका wild life trade monitoring organisation, यानी कि जो वाइल्ड लाइफ होती है, वाइल्ड में जो भी लाइफ है, यानी कि एक तरीके से जंगलों में जो भी लाइफ है, जीव जंतु है, उनका क्या क्या ट्रेड किया जा रहा है और कौन सी इलीगल एक्टिविटी की जा रही है, कहां पर पोचिंग की जा रही है, स्मगलिंग की जा रही है, इलीगल तरीके से उनको बेचा जा रहा है, तो उसके ऊपर ये एक तरीके से निगरानी रखता है। तो इसके द्वारा यहां पर कुछ बातें बोली गई, इनके द्वारा बोला गया कि हर वीक में इंडिया के अंदर में लगभग 200 के करीब जो कछुए हैं उनका यहां पर व्यापार किया जाता है, उनकी स्मगलिंग की जाती है। एवरी ईयर अगर एक एस्टिमेशन लगाया जाए तो 11,000 के करीब देखने को मिलता है। और अगर इसको 2009 से लेकर 2019 तक का, यानी कि 10 साल का हम लोग एक आंकड़ा लगा के चलें तो 1,11,130 टर्टल के करीब यहां पर गलत तरीके से, इलीगल तरीके से स्मगलिंग इनकी की गई है। तो इसलिए यहां पर यह काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और देखिए यहाँ पर ये जो टर्टल है, ये जो कछुए हैं, इनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड है यहाँ पर दो, ये बेसिकली रूल और रेगुलेशन जिनके बारे में आप लोग याद रखिएगा। एक तो सी I T बोलते हैं, इसको बोलते हैं convention on international trade in endangered species, यानी कि जो ऐसे जो ऐसे यहाँ पर इंडेंजर्ड स्पीसीज है उनका अगर कोई ट्रेड करता है तो उसके बारे में यहाँ पर बात की जाती है। तो ये यहाँ पर रोकता है इन सब चीजों को, इसके तहत यहाँ पर इनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराई जाती है। अपनी कंट्री के बारे में अगर हम लोग बात करते हैं तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है हमारी कंट्री का, जिसके हिसाब से यहाँ पर प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराई जाती है। और ये जो ऐप है फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से जाकर इसको, तो आप लोग भी चाहे तो इसको यहां पर एंजॉय कर सकते हैं। एक क्वेश्चन आप लोग बताइए, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो है हमारी कंट्री में ये कब का है, यानी कि किस ईयर का है, तो ईयर आप लोगों को बताना है। ये छोटे छोटे क्वेश्चन आप लोगों से कई बार पूछे जाते हैं, इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के बारे में, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, ये सारी चीजें आप लोगों से बोलेंगे कि मैच कर कर बताइए कब कब के ये एक्ट है। ठीक है, तो इस तरीके से भी क्वेश्चन बन जाता है, तो हल्का सा माइंड में क्लियर होना चाहिए आप लोगों को ये सब चीजें। आगे बढ़ता हूं।
एक रिपोर्ट के बारे में बात की जा रही है, थोड़ा सा डिटेल में यहां पर आप लोगों से डिस्कस करने वाला हूं क्योंकि ऐसे क्वेश्चन बड़ी फ्रीक्वेंटली आप लोगों से एग्जाम में बन जाते हैं। एक रिपोर्ट के बारे में बात की जा रही है, पहले तो आप लोग रिपोर्ट का नाम जानिए। बोला जा रहा है state of food security and nutrition in the world, यानी कि न्यूट्रिशन और फूड सिक्योरिटी कैसी है वर्ल्ड के अंदर में। तो ये 2020 की रिपोर्ट तैयार की गई है और खासकर इस साल के लिए रिपोर्ट और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। उसका रीजन क्या है? कोविड नाइनटीन। तो हर चीज के पीछे आज के डेट में कोविड नाइनटीन आप लोगों को नजर आएगा, तो इसलिए यहां पर इसके ऊपर और ज्यादा फोकस दिया जा रहा है। आप लोगों को थोड़ा सा एक इंफॉर्मेशन, जो बेसिक इंफॉर्मेशन होती है, मैं वो भी शेयर करना चाहता हूं यहां पर। देखिए, अगर आप लोग किसी को खाना प्रोवाइड कराना चाहते हैं तो आप लोगों को काम करना पड़ेगा। यहां पर आप लोगों को तीन चीजों पर काम करना पड़ेगा, ठीक है, ए ए ए, यानी कि ए थ्री पर आप लोगों को काम करना पड़ेगा। तो ये ए थ्री क्या है यहां पर, पहले आप लोग ये समझिए, तभी आप लोग चीजों को अंडरस्टैंड कर पाएंगे। सबसे पहला ए जो होता है वो ये बोलता है कि जो फूड है, यानी कि अनाज का ही अगर हम लोग उदाहरण ले लें तो वो अवेलेबल होना चाहिए, यानी कि हमारे आसपास वाले इन्वायरमेंट में ये अवेलेबल होना चाहिए। जब ये अवेलेबल होगा तभी तो हम लोग कुछ काम आगे कर पाएंगे। तो सबसे पहले तो अवेलेबल होना चाहिए। दूसरी बात यहां पर यह एक्सेसिबल होना चाहिए, यानी कि इंसान है कोई अगर खाना, अगर अनाज खरीदना चाहता है तो मान लीजिए अवेलेबल है, पर लेकिन अवेलेबल है अवेलेबल है वो मान लीजिए केरला में और इंसान रहता है जम्मू एंड कश्मीर में, तो ये कोई अवेलेबल तो हो, होनी गई यहां पर। तो ये एक तरीके से अवेलेबल होना चाहिए, सॉरी अवेलेबल होना चाहिए। ये दूसरा हो गया एक्सेसिबल होना चाहिए, यानी कि है केरला में और लेकिन पर लेकिन इंसान रह रहा है कहां पर, इंसान रह रहा है यहां पर जम्मू एंड कश्मीर में। पहला अवेलेबल होना चाहिए कि हमारी कंट्री में कम से कम होना तो चाहिए वो। दूसरा एक्सेसिबल होना चाहिए, यानी कि उसी एरिया में ये होना चाहिए। और तीसरा अफोर्डेबल होना चाहिए। मान लीजिए यहां पर गेहूं है और गेहूं मिल रहा है यहां पर एक लाख रुपए किलो, ठीक है, तो कौन खरीदेगा उसको, कोई खरीदेगा उसको? तो एक्सेसिबल होना चाहिए, यानी कि अफोर्डेबल होना चाहिए। अफोर्डेबल यानी कि इंसान उसको खरीद सके, वो उसको खा सके। तो अवेलेबल, एक्सेसिबल और अफोर्डेबल, ये तीनों ए जब एक जगह मिल जाते हैं तब तीसरा फोकस आता है कि जो भी खाना हम लोगों को मिल रहा है, अवेलेबल है, अफोर्डेबल है, एक्सेसिबल है, उसके अंदर न्यूट्रिशन की क्वालिटी होनी चाहिए। और वही यहां पर सारी चीजें बातें की जाती हैं। तो एक तरीके से फूड और न्यूट्रिशन दोनों मिलकर यहां पर इस रिपोर्ट का पार्ट बन जाते हैं। और ये जो रिपोर्ट है यहां पर ये रिलीज की गई है, ये साइडलाइन में जो हाई लेवल जो पॉलिटिकल फोरम अभी देखने को मिला सस्टेनेबल डेवलपमेंट पर, उसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल मॉर्निंग में भी मैंने आप लोगों से डिस्कस किया था, फिर से इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल टोटल मिलाकर सत्रह गोल आप लोगों को देखने को मिलेंगे। ये वो गोल है जो ऑल ओवर वर्ल्ड को एक सही डायरेक्शन दिखाने की कोशिश करते हैं, गरीबी से हटाते हैं, भुखमरी से हटाते हैं, अच्छी एजुकेशन के बारे में बात करते हैं, अच्छी हेल्थ के बारे में बात करते हैं। तो इसमें अगर आप लोग हंगर के बारे में बात करेंगे तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है वो सेकंड यहां पर आप लोगों को भुखमरी कम करने की बात करता है। तो जब भुखमरी के बारे में बात की जा रही है तो यहां पर ये जीरो हंगर के बारे में बात करते हैं और इनका टारगेट भी है कि दो हज़ार तीस तक कहीं ना कहीं हम लोग को इस चीजों को मिटाना है। पर लेकिन जिस तरीके से पैटर्न में चीजें चल रही हैं और कोविड नाइनटीन के चलते अब ये चीजें करना आसान नहीं होगा। अब थोड़ा सा जानते हैं कि ये रिपोर्ट किसके द्वारा प्रस्तुत की जाती है।
तो कोई एक पर्टिकुलर सिंगल ऑर्गेनाइजेशन तो ये काम कर नहीं सकती ऑल ओवर वर्ल्ड में इतना सारा डेटा इकट्ठा करना, तो कई सारी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा यहाँ पर डेटा प्रोड्यूस किया जाता है, जैसे कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन हो गया ऑफ यूनाइटेड नेशन की, ठीक है। दूसरा हो गया इंटरनेशनल फंड हो गया फॉर एग्रीकल्चर एंड डेवलपमेंट, जिसको आई एफ ए डी के नाम से आप लोग जानते हैं। तीसरा हो गया यूनिसेफ, जो कि चिल्ड्रन प्रोटेक्शन राइट के बारे में बात करती है, तो यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड आप लोग यहां पर बोलिए। तीसरा हो गया यूएन वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, ठीक है, तो ये भी यूनाइटेड नेशन से रिलेटेड होगा। चौथा हो गया वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। तो ये सारी बॉडी मिलकर जब यहां पर प्रस्तुत करती है डेटा, उसके बेस पर ये रिपोर्ट तैयार की जाती है, जिसका टाइटल है state of food security and nutrition in the world. तो यहां पर जो स्टेट है उसका उसको सिक्योरिटी और न्यूट्रिशन के बारे में बात करते हैं। तो ये सारी ऑर्गेनाइजेशन जब मिलती है तो ये डेटा प्रस्तुत करती है। और फर्स्ट एडिशन कब प्रस्तुत किया गया था, तो यहां पर इसका 2017 में, फिर 2018, फिर 2019, फिर 2020। तो मोटे मोटे तौर पर आप लोग देखिए तो फोर्थ एडिशन आप लोग यहां पर इसको बोल सकते हैं। तो एक तरीके से यहां पर जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल दो है, जो मैंने अभी आप लोगों से बात की कि भुखमरी को मिटाना है, तो जीरो हंगर की बात करते हैं, यानी कि ऑल ओवर वर्ल्ड में भुखमरी जो है वो बिल्कुल खत्म हो जानी चाहिए, कम से कम खाना तो इंसान को मिलना चाहिए ना जिंदा रहने के लिए। तो 2030 तक का टारगेट था, पर लेकिन अभी जिस तरीके से सिचुएशन बन रही है वो टारगेट हम लोग अचीव करते हुए नजर नहीं आ रहे हैं। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है जिससे क्वेश्चन भी आप लोगों से बन सकता है, और ये जो डेटा है आप लोग आंसर राइटिंग या फिर निबंध के लिखने में भी आप लोग यूज कर सकते हैं। तो यहां पर बात की जा रही है एशिया, एशिया के बारे में बात की जा रही है। एशिया जो है वो ग्रेटेस्ट नंबर आप लोगों को देखने को मिलेंगे अंडर न्यूट्रिशन, यानी कि एक तरीके से कुपोषण के शिकार आप लोग बोल सकते हैं, ठीक है, माल न्यूट्रिशन के शिकार जिनको आप लोग नॉर्मली बोलते हैं, जिनको न्यूट्रिशन ढंग से नहीं मिल पा रहा है। तो एक तरीके से कुपोषित जो बच, कुपोषित जो पर्सन है यहाँ पर सबसे ज्यादा है, कहां पर है, एशिया के अंदर में। तो 38 करोड़ के करीब लोग जो है यहां पर कुपोषित हैं। दूसरे नंबर पर अफ्रीका देखने को मिलेगा, अफ्रीका कॉन्टिनेंट। अगर बात करूं आप लोगों से मैप में भी अगर आप लोग देखिए, ये आप लोगों का एशिया कॉन्टिनेंट आप लोगों को देखने को मिल रहा है, ये आप लोगों का अफ्रीका कॉन्टिनेंट देखने को मिल रहा है। तो पहले नंबर पर कौन है, एशिया, दूसरे नंबर पर कौन है, अफ्रीका। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों से एग्जाम में बन जाएगा, तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो एशिया में 38 करोड़, अफ्रीका में 25 करोड़ और लैटिन अमेरिका और यहां पर कैरेबियन कंट्री में 4.8 करोड़। लैटिन अमेरिका और कैरेबियन कंट्री कहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगी, ये पर्टिकुलर इस रीजन के बारे में बात कर रहा है। ये नॉर्थ अमेरिका हो गया, साउथ अमेरिका हो गया, ये लैटिन अमेरिका के नाम से आप लोग इसको जानते हैं। तो यहां पर 4.8 करोड़ के करीब लोग ऐसे हैं जो इस पर्टिकुलर कुपोषित चीज का शिकार बने हुए आप लोग को नजर आएंगे, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट फैक्ट है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करते हैं सिंस 2014 से लेकर अगर ग्लोबल में हम लोग अंडर न्यूट्रिशन के हम लोग बारे में बात करें तो ओवरऑल जो परसेंटेज आप लोगों को देखने को मिलेगी ये 8.99 के ऑल, यानी कि यहां पर जो पीपल है 8.9 आप लोगों को जो भुखमरी है उनके अंदर आप लोगों को ये भी चीजें देखने को मिलती है अलग से। ऑलमोस्ट 69 करोड़ जो पीपल है वे अभी 2019 में एक तरीके से भूखे रह गए, जिनको खाना नहीं मिला। 2018 में ये जो आंकड़ा था यहाँ पर ये अप टू द आप लोगों को देखिए, देखिए कई बार ऐसा होता है जैसे आप लोग डेटा देखते हैं ना, लास्ट ईयर का क्या डेटा था, आपकी ईयर का क्या डेटा है, तो ये एक आधा करोड़ ऊपर नीचे यहां पर होता रहता है। तो यहां पर कंपेयर किया जाए 2008 के कंपेयर में, ठीक है। तो इसके बारे में भी आप लोगों को हल्का सा आइडिया होना चाहिए। तो इसी के बारे में यहां पर बात की जा रही है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है आंसर राइटिंग में आप लोग जरूर यूज कीजिएगा। जीरो हंगर दूसरे में आ गया, पोवर्टी के बारे में बात करें तो पहले में आ गया। तो आंसर राइटिंग में अगर सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का आप लोग जिक्र करेंगे तो राइट, तो जो यहां पर एग्जामिनर होगा वो काफी कंफर्टेबल फील करेगा और जाने का भी यहां बच्चे को पता है इन सब चीजों के बारे में। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर जो ये News है, यहाँ पर ये काफी इंटरेस्टिंग News आप लोग बोल सकते हैं। और बेसिकली जो 16 जुलाई अभी गई है, यानी कि तीन दिन पहले जो अभी डेट गई है यहाँ पर उसके बारे में बात की जा रही है। ये पिछहत्तरवीं ईयर एक तरीके से बोल सकते हैं, यहाँ पर एक्जैक्टली पिछहत्तर साल पहले आज ही के दिन यहाँ पर जो बेसिकली फर्स्ट एटॉमिक बॉम्ब बनाया गया था 1945 में। आप लोगों को याद होगा हिरोशिमा नागासाकी, आप लोगों ने सुना होगा वर्ल्ड वॉर सेकंड के ड्यूरेशन में, जिनके ऊपर बॉम्ब गिराया गया था। तो उसी से रिलेटेड कुछ कनेक्टेड स्टोरी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। इसको जो नाम दिया गया था, इसका जो टेस्ट कंडक्ट कराया गया था, इसको नाम दिया गया था ट्रिनिटी टेस्ट। ट्रिनिटी टेस्ट का नाम इसको यहां पर दिया गया था। और ये जो टेस्ट कंडक्ट कराया गया था ये यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की जो आर्मी के द्वारा 16 जुलाई 1945 में। और ये एक प्रोजेक्ट इनके यहां पर चल रहा था जिसका नाम था मैनहट्टन प्रोजेक्ट। तो मैनहट्टन प्रोजेक्ट के बारे में भी आप लोगों से कोई पूछे तो यहां पर फर्स्ट जो एटॉमिक बॉम्ब बनाया गया था उससे यहां पर रिलेटेड था। जो पर्टिकुलर जो चीजें यहां पर इसके बारे में याद रखिएगा कि ये प्रोजेक्ट कहां पर ये टेस्ट किया गया, तो ये भी आप लोगों से पूछ लिया जाता है। तो जो कंडक्ट किया गया यहां पर यह है जोर्नाडा डेल मुरेटो, ठीक है। तो ये कहां पर देखने को मिलेगा, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा 56 किलोमीटर के करीब जो यहां पर न्यू मैक्सिको जो कंट्री है, आप लोग एक बार मैप में देखिए तभी आप लोग समझ पाएंगे। ये हो गया मेक्सिको, तो यहां पर आप लोग देखते हैं यहां पर ये मेक्सिको हो गया। यहां पर इसके थोड़ा सा ऊपर अगर आप लोग यहां पर जाएंगे तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा एनएम, यानी कि न्यू मैक्सिको, यानी कि साउथ इन जो साउथ में अगर आप लोग जाएंगे यूएसए के तो एक यहां पर स्टेट है जिसको न्यू मैक्सिको के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर रीजन में यहां पर यह टेस्ट कंडक्ट कराया गया था। तो मैक्सिको कंट्री के अंदर नहीं है, सदर्न स्टेट है यहां पर अमेरिका का जिसके अंदर यह कंडक्ट कराया गया। इसी के साथ में यहां पर यह निथित नित, यह यहां पर केनिथ बे, केनिथ बेन ब्रिज, ठीक है। तो यहां पर ये डायरेक्टर थे इसके, जो कि यहां पर इस पर्टिकुलर चीजों को प्लान कर कर चल रहे थे, तो इनके बारे में भी याद रखिएगा। फॉर्मली जो यहां पर एक तरीके से जो डिवाइस यूज की गई उसका जो नाम रखा गया गैजेट, उसका नाम जो रखा गया निकनेम द गैजेट, ठीक है, the G A D G E T, ठीक है। तो यहां पर जो इसका नाम दिया गया तो ये भी डिफरेंट है थोड़ा सा कि डिवाइस का नाम क्या दिया गया था, तो ये भी याद रखिएगा। तो गैजेट इसका नाम दिया गया था, ठीक है। तो इसी के साथ में जो डिजाइन किया गया था ये फैट मैन, आप लोगों ने नाम सुना होगा फैट मैन बॉम्ब का, आप लोगों से पूछा भी जाता है नागासाकी हिरोशिमा में जो बम गिराए गए थे, तो फैट मैन का नाम दिया गया था नागासाकी में जो बम गिराया गया था 9 अगस्त 1945 में, जो कि यहां पर कहीं ना कहीं पूर्ण विराम लगाता चला गया वर्ल्ड वॉर के ऊपर। तो इसी के चलते यहां पर यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका जब यहां पर ये हरकतें कर रहा था तो यूएस तो यूके और कनाडा भी यहां पर इसके सपोर्ट में थे इन सब चीजों के, ठीक है। तो ये है यहां पर इसके बारे में। तो पिछहत्तर साल पूरे हो चुके हैं जिसको याद किया जा रहा है, जो त्रासदी यहां पर देखने को मिली, तो इसके बारे में एक हल्का सा आइडिया आप लोग रख सकते हैं। अच्छा, हमारी कंट्री में जो न्यूक्लियर बॉम्ब का एक्सपेरिमेंट किया गया वो कब किया गया और उस प्रोजेक्ट का नाम क्या रखा गया था, ये आप लोग बताइएगा, और कहां पर यह एक्सपेरिमेंट किया गया था। कुछ दिनों पहले ये News में था, अगर आप लोग रेगुलर चीजें फॉलो कर रहे हैं तो इसके बारे में मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं, ठीक है। आगे चलता हूं। नेक्स्ट जो यहाँ पर News है ये काफी इंपॉर्टेंट है और आप लोगों से कई बार क्वेश्चन भी पूछ ले जाते हैं। बात की जा रही है यहाँ पर जो बेसिकली वाइल्ड लाइफ जो स्मगलिंग की जाती है उसके बारे में। तो यहाँ पर अभी हम लोग बात करेंगे यहाँ पर एक्सोटिक मकाओ के बारे में, ठीक है। तो ये बेसिकली आप लोगों को यहाँ पर एक तोता देखने को मिल रहा है एक तरीके का, इसके बारे में आप लोग बोल सकते हैं। जो इनकी जो स्मगलिंग की जा रही है बांग्लादेश टू कोलकाता, यानी कि बांग्लादेश से कोलकाता में यहाँ पर इनको लाया जा रहा है। और हमारी कंट्री में जो डायरेक्टरेट ऑफ रिवेन्यू इंटेलिजेंस है इसके द्वारा यहाँ पर ये इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराई गई है।
तो डायरेक्टरेट ऑफ जो जो रिवेन्यू इंटेलिजेंस है, ये एक तरीके की इंटेलिजेंस एजेंसी है हमारी कंट्री में, ठीक है, जो कि एंटी स्मगलिंग की इन्वेस्टिगेशन करती है और ऑपरेशन चलाती है ताकि सिचुएशन को हैंडल किया जा सके। न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है आज के डेट में, और जो आईआरएस ऑफिसर है यहाँ पर बालेश कुमार, वो इसके डायरेक्टर जनरल है। पेरेंट एजेंसी कौन है यहाँ पर? Central board of indirect tax and custom, वो यहाँ पर इसकी सेंट्रल एजेंसी है। तो यहाँ पर इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा, क्वेश्चन कई बार बन जाते हैं। तो इनके द्वारा क्या किया गया, अभी सीज किए गए यहाँ पर कई सारे ऐसे तोते जो कि बांग्लादेश से लाकर कलकत्ता के अंदर यहाँ पर बेसिकली गलत तरीके से बेचा जा रहा है। ये जो एक तरीके से जो तोते होते हैं यहाँ पर, ये काफी ब्यूटीफुल होते हैं और एक तरीके से ब्रिलियंट भी होते हैं, कलर भी इनका काफी आप लोगों को अच्छा देखने को मिलेगा और ये पैरेट फैमिली का पार्ट आप लोगों को नजर आएंगे। नॉर्मली ये जो इस तरीके के पक्षी होते हैं ये सेंट्रल अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका, जैसे कि मेक्सिको के बारे में मैंने भी आप लोगों से बात की, साउथ अमेरिका और कैरेबियन वाला जो एरिया है यहाँ पर, वहां पर आप लोगों को देखने को मिलते हैं। यानी कि ये हमारी कंट्री में लाए जा रहे हैं पर लेकिन एग्जैक्टली हमारी कंट्री का पार्ट नहीं होते, हमारे इन्वायरमेंट का पार्ट नहीं होते हैं, इलीगल तरीके से इन स्पीसीज को हमारी कंट्री में लाया जा रहा है। तो इसी के साथ में एटलीस्ट यहां पर 17 जो स्पीसीज है मकाओ आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी, ये इंडेंजर्ड कैटेगरी में यहां पर डाली जाती है, ठीक है। तो इनको नॉर्मली कई नामों से और भी पुकारा जाता है, जो कि एक्सटिंक्ट की कैटेगरी में इनको रखा गया है, ठीक है। तो यहां पर आप लोग देखते हैं, यहां पर बेसिकली बात की जा रही है ग्लूकोज मकाओ के बारे में, इसी के साथ में एसपीएक्स मकाओ के बारे में जो ऑलरेडी एक्सटिंक्ट यहां पर हो चुके हैं। तो इस तरीके से इलीगल तरीके से यहां पर ये एक्टिविटी की जाएगी, तो ये भी आप लोग एक्सटिंक्ट होते हुए नजर आएंगे। अभी आप लोगों को मैंने कछुए के बारे में बात की थी, तो CITES के बारे में हम लोगों ने बात की। तो जब भी यहां पर मैंने अभी आप लोगों को बताया भी था ये बातें, देखिए जब भी कहीं पर भी इलीगल एक्टिविटीज के बारे में बात करेंगे तो CITES जो है यहां पर वो काम करती हुई नजर आएगी। तो इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको, इसको बोलते हैं कंजर्वे, इसको बोलते हैं convention on international trade in endangered species of wild life, ये वाइल्ड फ्लोरा एंड फ्यूना। तो दोनों के बारे में बेसिकली ये बात करता है। तो थोड़ा सा इसके बारे में मैं आप लोगों से बात कर लेता हूं ताकि आप लोगों के माइंड में कोई कंफ्यूजन देखने को नहीं मिले। देखिए यहां पर जब CITES के बारे में बात करते हैं तो ये जो ट्रीटी है ये इंडेंजर्ड, तो आप लोग प्लांट के बारे में बात कर लीजिए, यानी कि जो पेड़ पौधे होते हैं, या फिर जो फ्लोरा एंड फ्यूना बोला गया तो फ्लोरा है पेड़ पौधे, ठीक है, और फ्यूना क्या होता है, ये होता है एनिमल्स वगैरह। तो दोनों के बारे में बात करता है। अगर आप लोगों को कोई बोले कि बार एनिमल के बारे में बात करता है, नहीं, तो ये फ्लोरा के बारे में बात करता है, यानी कि प्लांट्स के बारे में बात करते हैं, और फ्यूना के बारे में बात करते हैं, यानी कि एनिमल्स वगैरह के बारे में भी बात करते हैं। तो दोनों चीजें आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी। ये इफेक्टिव जो किया गया था 1975 में इफेक्टिव किया गया था। इसको जो लोकेशन है यहाँ पर ये जनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर आप लोगों को इसकी जो लोकेशन देखने को मिलेगी। तो इसके चलते यहाँ पर जो बेसिकली है कि कैसे आप लोगों को ये एक्टिविटी रोकनी है ताकि जो इस तरीके पेड़ पौधे हैं और पशु पक्षी हैं जो कि काफी कीमती हैं और जिनका इलीगल तरीके से व्यापार किया जा रहा है तो उनको रोकने की कोशिश इसके द्वारा की जाती है। तो international union for conservation in nature जो है यहाँ पर, यह भी यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, साथ में काम करती नजर आती है। और इन चीजों को रोकने का बेसिक पर्पज ये ताकि ये खत्म न हो जाए, तो ये बेसिक इनका पर्पज आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में ये चीजें भी आप लोग याद रखिएगा। और जो वर्ड यूज किया गया यहाँ पर एक्सोटिक, यहाँ पर इसका बेसिक पर्पज होता है कि जो उस एरिया का रहने वाला पक्षी या फिर प्राणी नहीं है उसको बाहर से लाकर इंट्रोड्यूस किया जा रहा है, तो ये इसका बेसिकली ये होता है पर्पज, ठीक है ना।
और यहाँ पर जो इसको वैसे हम लोगों ने देखा मकाओ इसको बोला जा रहा है, वैसे इसको सिटा सिटाई, यो पी जो है वो साइलेंट रहता है, सीटा सिटाई बेसिकली इसका साइंटिफिक नेम भी है, क्योंकि अभी न्यूज में तो आप लोगों से क्वेश्चन एग्जाम में बन सकता है। तो लाया कहां से जा रहा है? लाया जा रहा है बांग्लादेश से, यहां पर कोलकाता के अंदर में, ठीक है। तो ये हो गया बांग्लादेश, जिसको हमारी कंट्री का वेस्ट बंगाल टच करता है, इसी के साथ में आसाम, मेघालय और ये हो गया त्रिपुरा, ठीक है। तो आसाम भी टच करता है, तो ये राज्य टच करते हैं। और बांग्लादेश ऐसा एक कंट्री है जिसको हमारी कंट्री में सबसे ज्यादा राज्य, वो सबसे ज्यादा बाउंड्री टच करती है। तो यहां से इनको कलकत्ता के अंदर लाया जाता है इलीगल तरीके से, तो इसलिए ये रिसेंटली काफी अभी न्यूज में था। नेक्स्ट यहाँ पर 5G नेटवर्क के बारे में काफी ज्यादा आप लोगों ने सुन लिया होगा अब तक। तो 5G नेटवर्क का लॉन्च हमारी कंट्री में किया जा रहा है, जिसके चलते आने वाले टाइम में आप लोगों को 5G फोन देखने को मिलेंगे, 5G नेटवर्क आप लोगों को देखने को मिलेगा। और जो आज के डेट में आप लोग नेटवर्क यूज कर रहे हैं, इससे बहुत ज्यादा हाई स्पीड आप लोगों को देखने को मिलेगी। जो लो बैंडविड्थ स्पेक्ट्रम जो आप लोगों को यहाँ पर नजर आएगा, ये आप लोगों को नजर आएगा यहाँ पर कि लगभग हंड्रेड एमबीपीएस जो आप लोगों से बात की जाती है पर सेकंड के हिसाब से, तो ये नॉर्मल स्पीड आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलने वाली है। यानी कि पहले के कंपेयर में आज के डेट में जो भी स्पीड आप लोगों को मिलती है उससे काफी हाई स्पीड आप लोग यहां पर बोल सकते हैं। इसी के साथ में जो कवरेज एरिया रहेगा नेटवर्क का, पेनिट्रेशन का, जहां जहां तक ये पहुंच पाएगा वो भी काफी अच्छा रहेगा। लिमिटेड लिमिटेड नेटवर्क के होते हुए भी काफी लार्ज एरिया को कवर किया जा सकेगा, तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसके आप लोग ऐसे बोल सकते हैं, आप लोगों ने बहुत सारी छोटी छोटी लाइट लगा रखी किसी पर्टिकुलर एरिया में, तो रोशनी इतनी हो नहीं रही है, पर लेकिन आप लोगों ने क्या किया, एक ही बड़ी सी लाइट लगा दी यहां पर कि पूरे एरिया को कवर वहां पर कर रही है। तो ये एक्टिविटी आप लोगों को यहां पर फाइव के नेटवर्क में यहां पर देखने को मिलेगी। और हमारी कंट्री में जो जो पूरा काम यहां पर किया जा रहा है, ये मुकेश अंबानी साहब के द्वारा यहां पर पूरा काम किया जा रहा है, जो कि रिलायंस इंडस्ट्री के मालिक हैं। इनके द्वारा यहां पर यह बोला गया कि कई सारे लोगों के माइंड में यह डाउट है कि ये जो डिवाइस है, जियो फोन, जो यहां पर जो फोन वगैरह आएंगे, ये सारी चीजें ये काफी महंगी देखने को मिलने वाली है। तो उस बात पर भी इनके द्वारा पूर्ण विराम लगाते हुए बोल दिया गया है कि जो डिवाइस होंगी वो काफी रीजनेबल प्राइस में होगी। और जियो को आप लोग जानते हैं, जियो हमेशा रीजनेबल प्राइस के लिए ही यहां पर जो लोगों के दिलों पर राज करता है। इंटरनेट जो हम लोग यूज कर पा रहे हैं, जियो के आने से पहले ऐसा हुआ करता था कि एक जो एक जीबी का जो डेटा है आप लोग पूरे पूरे महीने चलाया करते थे। है याद आप लोगों को? कितने ऐसे फैमिली मेंबर जिनको ये याद है? आज की डेट में क्या होता है कि आप लोग एक एक दिन में दो दो जीबी खा जाते हैं। तो ये कंडीशन किसकी वजह से पॉसिबल हो पाई? जियो की वजह से पॉसिबल हो पाई, वरना ये चीजें पॉसिबल थी ही नहीं। तो आगे आने वाले टाइम में और रीजनेबल प्राइस में और अच्छी सर्विस आप लोगों को मिलने वाली है। तो टेक्नोलॉजी के साथ में हम लोग आगे बढ़ने वाले हैं। एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट आप लोगों को बताता हूं, जब पहली बार यहां पर बात की गई थी थ्री जी के बारे में तो ऑल ओवर वर्ल्ड से काफी बाद में आया था, फोर जी भी काफी बाद में आया, पर लेकिन इंटरेस्टिंग फैक्ट यहां पर यह फाइव जी जो है ना, ये ये हमारी कंट्री में पूरे संसार के साथ में आ रहा है। तो ये एक इंटरेस्टिंग फैक्ट आप लोग बोल सकते हैं, यानी कि जहां पूरे वर्ल्ड में फाइव जी आ रहा है उसी के पैरेलल में हमारी कंट्री में भी आप लोगों को फाइव जी नेटवर्क यहां पर देखने को मिलने वाला है। तो ये एक अच्छी बात आप लोग यहां पर बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये था टोटल आज का डिस्कशन। इसी के साथ में कुछ एक दो न्यूज और है, उनके ऊपर नजर डाल लेते हैं यहाँ पर वन लाइनर टाइप की। सबसे पहले जो बात की जा रही है, अगर आप लोग किसी जिम का पार्ट है आसपास वाले रीजन में कहीं में जिम में जाते हैं तो आप लोगों से क्वेश्चन बड़ी फ्रीक्वेंटली एग्जाम में बन सकता है, क्योंकि सोसाइटी से रिलेटेड है। शाहदरा दिल्ली के अंदर में यहाँ पर एक जिम खोला गया, तो यहाँ पर उनको बुक कर लिया गया एक पर्टिकुलर सेक्शन के तहत, जो इंडियन पिनल कोड का सेक्शन है यहाँ पर सेक्शन वन तो सेक्शन 188 जो है यहाँ पर एक तरीके से यहाँ पर इसके ऊपर वायलेशन लगाया गया और इसके चलते यहाँ पर जो जो भी यहाँ पर जिम्नेजियम के जो भी यहाँ पर ये काम चल रहे थे तो उनको यहाँ पर एक तरीके से रोका गया, ठीक है। तो ये एक तरीके से वायलेशन यहाँ पर माना गया ऑर्डर का। एक यहाँ पर पुरानी न्यूज है थोड़ी सी, पर रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखिएगा, चाइना और पाकिस्तान मिलकर दोनों यहाँ पर 700 मेगावाट का आजाद जो पतन हाइड्रो प्रोजेक्ट यहाँ पर देखने को आप लोगों को मिलेगा। ये Pak occupied area sorry Pak occupied area में देखने को मिल रहा है और झेलम रिवर के ऊपर यहां पर इनके द्वारा ये बनाया जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट एक और न्यूज है यहां पर, ये भी रिवीजन का पार्ट आप लोग मान सकते हैं। चाइना और यूएसए जो है यहां पर अब यूएन आर्म ट्रीटी, जो यूएन जो आर्म ट्रीटी है यहां पर इसका पार्ट अभी चाइना भी देखने को मिलेगा, क्योंकि यूएसए के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप साहब के द्वारा बोला गया था कि वो इससे बाहर निकलने वाले हैं, क्योंकि चाइना जैसी कंट्री जो कि आज के में काफी बड़ा दबदबा बना रही है ऑल ओवर वर्ल्ड में, वो इसका पार्ट नहीं है, तो हम लोग भी इससे बाहर निकल जाएंगे। ट्रीटी जो थी टू थाउजेंड फोर्टीन में यहाँ पर पावर में आई थी, जिसके चलते यहाँ पर रोका जाता है ताकि एक तरीके से जो कन्वेंशनल आर्म्स है, जैसे कि small arms, battle tank, combat aircraft, वो सिर्फ हो गया, इनका जो ट्रीटी जो बेसिकली रहती है एक तरीके से इंटरनेशनल ट्रेड को रोकती है, गलत आदमी के हाथ में ये हथियार न पहुंचाया जाए। तो चाइना इसका पार्ट नहीं था, तो यूएसए ने भी ये चाह रहा था चाइना इसका पार्ट बने, क्योंकि आज की डेट में जो यूएसए का कॉम्पिटिटर है वह है चाइना, ना कि ना कि रसिया। तो इसलिए यहां पर ये सारी चीजें भी आप लोगों को देखने को मिल रही थी, ठीक है। तो ये था आज का हमारा नन्ना सा मुन्ना सा पहला सा डिस्कशन। पहले सबसे ज्यादा डिटेल में हम लोगों ने यहाँ पर ये है कुमरा ऐप के बारे में जाना, किससे रिलेटेड है, क्या क्या चीजें है, सारी समझी। एक पर्टिकुलर रिपोर्ट के बारे में जाना, काफी डिटेल में आप लोगों से मैंने बात की। इसी के साथ में सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को भी देखा। नेक्स्ट हम लोगों ने यहाँ पर बात की, ये बात की आज से पिछहत्तर साल पहले जो फर्स्ट बॉम्ब बनाया गया था उसके बारे में, कहां पर यह गिराया गया, क्या क्या कंडीशन देखने को मिली, वो सारी चीजें जानी। नेक्स्ट हम लोगों ने यहाँ पर देखा कि किस तरीके से इलीगल तरीके से व्यापार किया जाता है, वो सारी चीजें समझी। इसी के साथ में हम लोगों ने यहाँ पर बात की फाइव जी टेक्नोलॉजी के बारे में, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। और नेक्स्ट हम लोगों ने जो छोटी सी न्यूज देखी यहां पर दो तीन, ये थी हमारी छोटी छोटी न्यूज, तो ये भी हम लोगों ने समझी। तो ये था आज का नन्ना सा मुन्ना सा प्यारा सा डिस्कशन। I hope कि आप लोगों ने अच्छे से एंजॉय किया होगा। लेक्चर को तभी लाइक और शेयर करना है अगर पसंद आता है, अगर पसंद नहीं आता तो ना तो लाइक करना है और ना ही शेयर करना है। डिसलाइक करके कमेंट बॉक्स में बताना जरूर है कि डिसलाइक क्यों किया है, ताकि फीडबैक के तौर पर उसको लिया जा सके और आने वाले टाइम में लेक्चर को इंप्रूव किया जा सके। तो इतना आप लोग जरूर कीजिएगा। तो यहां से PDF डाउनलोड कर सकते हैं अगर लगता है कि लेक्चर अच्छा है रिविजन के पॉइंट ऑफ से। तो मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करो यार। तब तक के लिए जय हिंद। और हाँ, संडे में देखिए थोड़ा टाइम निकाल के किसी को पढ़ा भी सकते हैं। दिल से जितना खुशी आप लोगों को होगी ना, जितना सुकून मिलेगा, शायद ही किसी और चीज में इतनी खुशी मिलेगी किसी की हेल्प करके जितनी खुशी मिलती है। तो आप लोग किसी की हेल्प भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए एंजॉय करते रहिए लाइफ को, तो रिविजन भी करते रहिए। तो मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।